हेलो स्टूडेंट, एक बार फिर आप सबका Scatter Knowledge में स्वागत है। आज आपको पढ़ाने वाले हम competitive exams के लिए mathematics, जिसमें प्रैक्टिस सेट वन पढ़ा रहे हैं। इसमें आपको फर्स्ट क्लास में हमने आपके फिफ्टीन क्वेश्चन करवा दिए थे। आज कराते उससे आगे क्वेश्चन competitive exams के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गए। सिक्सटीन क्वेश्चन क्या है, वो है न्यूनतम भिन्न क्या है जिसे इसमें से सब्ट्रैक्ट करने पर ये नंबर पूर्णांक बन जाएगा, यानी फ्रैक्शनल पार्ट को ख़त्म करने के लिए इसमें क्या सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, हमसे ये पूछा जा रहा है। तो हम इस फ्रैक्शन को करेंगे सॉल्व। देखिएगा क्या है फ्रैक्शन। फ्रैक्शन है हमारे पास four whole three upon seven minus three whole five upon nine plus eleven whole five upon twenty one. इसे दो तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, या तो हम इनको इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज कर लें तब एलसीएम लेके सॉल्व कर लें, तो वो मेथड थोड़ा उसमें वर्क ज़्यादा करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, जो कंप्लीट नंबर है ये इनको अलग कर सकते हैं। जैसे ये लिख सकते हैं four minus three plus eleven, ये अलग कर लिया और प्लस लगा के फ्रैक्शनल पार्ट को अलग कर लिया, three upon seven minus five upon nine plus five upon twenty one. इन्हें सॉल्व करेंगे तो ये आ रहा है फिफ्टीन माइनस थ्री यानी ट्वेल्व प्लस इनका एलसीएम आ जाएगा सिक्सटी थ्री, नाइन सेवन या ट्वेंटी, नाइन थ्री या ट्वेंटी सेवन, सेवन की टेबल सिक्सटी थ्री में नाइन बार जाएगी, नाइन थ्री या ट्वेंटी सेवन, नाइन की टेबल सिक्सटी थ्री में सेवन टाइम्स आएगी, सेवन फाइव या थर्टी फाइव प्लस ट्वेंटी वन की थ्री टाइम्स जाएगी, थ्री फाइव या फिफ्टीन। अब इनको सॉल्व कर लीजिएगा, ट्वेल्व प्लस, अब देखिएगा ये कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन प्लस फिफ्टीन, या ऐसे कर सकते हैं फिफ्टीन से ये थर्टी फाइव से फिफ्टीन चले जाएंगे तो माइनस के ट्वेंटी बचे, माइनस के ट्वेंटी को ट्वेंटी सेवन से कम कर देंगे तो ये बचेगा nine upon तो sorry seven upon sixty three, that is it can be written as twelve whole one upon nine. अब वो ये कह रहे ये नंबर तो कंप्लीट हमको चाहिए ही है, लेकिन ये फ्रैक्शनल पार्ट है, इसे खत्म करने के लिए किसका सब्ट्रैक्शन करेंगे, तो इसी का सब्ट्रैक्शन कर दिया जाएगा वन अपॉन नाइन का, तो वन अपॉन नाइन इसका आंसर सही होगा। अगला क्वेश्चन सेवनटीन है, किसी खिलौने को तेरह परसेंट के नुकसान पर बेचने पर और फिर ग्यारह परसेंट के लाभ पर बेचने पर जो विक्रय मूल्य के यानी सीपी का जो डिफरेंस है वन जीरो एट है। अब उसी खिलौने को हम बारह परसेंट प्रॉफिट पर बेचना चाहते हैं तो उसे कितने का बेचना चाहिए, तो ये तो हम तब बता पाएंगे जब उसकी हमें सीपी कॉस्ट प्राइस पता चल जाए, वो खिलौना हमने वाकई में खरीदा कितने का। तो देखिएगा इसको कैसे करना है। मान लीजिएगा वह खिलौना हंड्रेड रुपये का था, तो अगर हम इसको बढ़ा के इलेवन परसेंट के प्रॉफिट में बेचते हैं तो वन हंड्रेड इलेवन का बेचेंगे, अगर इसको थर्टीन परसेंट के लॉस पर बेचते हैं तो एटी सेवन का बेचेंगे। लेकिन वो ये कह रहे हैं इनका जो ये सी पी ये एस पी है विक्रय मूल्य इनका डिफरेंस 108 है, तो यहाँ से इनका डिफरेंस कितना आ रहा, यहाँ से 11 और 13 24, यानी 24 यूनिट मान लीजिए आप, 24 यूनिट का डिफरेंस दिखा रहा है 108, तो 1 यूनिट का डिफरेंस कितना हो जाएगा, 108 अपॉन 24। इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो 12 टू या 24, 12 नाइन जा, यानी ये आ गया कुल मिला के 4.5, यानी एक यूनिट जो है वो 4.5 की, लेकिन हमें तो 100 बताना है, खिलौना खरीदा कितने का था, तो 100 का मल्टीप्लाई दोनों साइड कर देंगे तो 100 यूनिट की वैल्यू हो जाएगी। इसमें जब 100 का मल्टीप्लाई करेंगे तो 4.5 इंटू हंड्रेड, तो ये हो जाएगा 400 आफ्टर वन डे, यानी 450 रुपये का। वो खिलौना हमने खरीदा ये 450 रुपये का। अब इस 450 के रुपए के खिलौने पर हम चाहते हैं 12% का प्रॉफिट, तो कितने का बेचेंगे? तो अब आप देखिएगा 450 पर 12% का हमें प्रॉफिट चाहिए, डायरेक्टली 112 अपॉन हंड्रेड कर दें, सीधी सीधी एसपी निकल आएगी। फाइव नाइन जा फाइव टू जा टू से ये मल्टीप्लाई कर दीजिएगा fifty six, fifty six into nine कर दीजिएगा, नाइन सिक्स जा fifty four carry five, nine five जा फोर्टी फाइव, फाइव फाइव जीरो, यानी फाइव जीरो फोर का हुआ खिलौना हमने बारह परसेंट का लाभ लेने के लिए बेचा है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा five zero four, answer C होगा। आगे एक डायग्राम गिवन है आपको अगले क्वेश्चन में, इसमें ये कहा गया है कि ए बी, ये ए बी और बी सी इक्वल है, तो इक्वल साइड के जो इक्वल साइड्स होती है उनके जो अपोजिट एंगल होते हैं वो भी इक्वल होते हैं। जैसे जैसे इस प्रकार से कोई डायग्राम हमको गिवन है, ये ये ए बी और ये सी है और ये डी, इसमें ये कहा गया कि A B is equal to B C, तो जब A B is equal to B C है तो इनके इस साइड के सामने का एंगल ये होगा, इसके सामने का एंगल ये होगा, ये आपस में इक्वल होंगे। फिर उन्होंने ये कह दिया कि ये जो एंगल दिया गया कंप्लीट ये 90 डिग्री का है। अब 90 में से अगर इक्वल इक्वल खर्च कर दें तो ये भी तो इक्वल इक्वल ही बचा, तो अगर एंगल इक्वल है तो उनके सामने की साइडें भी इक्वल होंगी। तो हमसे यही पूछा गया है कि ये ए डी और बी सी में क्या रिलेशन है, तो ए डी और बी सी होगी हमारी, ए डी और डी सी होगी, यानी सी डी होगी इक्वल। बस इसमें इतना बताना था, तो इसका आंसर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन इस प्रकार से, देखो इस प्रकार के क्वेश्चन करने के लिए हमको ए प्लस बी का whole square, A minus B का whole square, A cube minus B cube, A plus B का whole cube, A minus B का होल क्यूब, इस प्रकार के जो रिलेशन होते हैं वो पता होने चाहिए। तो अब अगर आप ध्यान से देखिएगा तो यहीं से कि ए ए ए, तो ये ए क्यूब बन गया, और इसे मान लीजिएगा B, B into B into B, तो ये बी क्यूब बन गया, अर्थात A A cube minus B cube, और A cube minus B cube का रिलेशन होता है A minus B into A square plus A B plus B square. अब आप ध्यान से यहाँ देखिए A square plus A B plus B square यहाँ लिखा हुआ है, तो कंप्लीटली ये नंबर उससे कैंसिल हो जाएगा। जैसे इस प्रकार से है। अगर हम A cube minus B cube का रिलेशन लिखें तो इसको लिख सकते हैं A minus B A square plus A B plus B square, इतना ही अपॉन में लिखा हुआ है इस प्रकार से A square plus A B plus B square. तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा कंप्लीटली, बचेगा क्या, केवल ए माइनस बी, और ए की वैल्यू इसमें गिवन है एट पॉइंट नाइन, बी की वैल्यू है थ्री पॉइंट सेवन, इनका डिफरेंस ही इसका जवाब होगा। नाइन से सेवन जाएंगे टू बचेंगे और एट से ये थ्री जाएंगे फाइव बचेंगे, यानी फाइव पॉइंट टू इसका जवाब होगा, फाइव पॉइंट टू। तो इस प्रकार से ये किया जा सकता है। इसको करने, ऐसे सवाल को करने के लिए हमें ए माइनस बी का होल क्यूब या ए प्लस बी का होल क्यूब पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, मानसिक गणित में विकसित होता है, यानी मानसिक गणित को विकसित करने के लिए हमें स्मरण व तर्क शक्ति, ये चीज़ें हमारे दिमाग में बढ़ती हैं। आगे कहा गया एक गोले का व्यास इतने सेंटीमीटर है तो इसके अंदर बड़े से बड़ा घन जो रखा जा सकता है उसका हमें संपूर्ण पृष्ठ बताना है। देखिएगा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समझाते हैं आपको कैसे करना है। हमसे कहा गया है कि ये इस प्रकार से गोला है जिसका हमको डायमीटर गिवन है और इसके अंदर हमें एक घन पुट करना है, बड़े से बड़ा घन पुट करना है जिसका हमें संपूर्ण पृष्ठ बताना है। तो घन का जो डायगोनल होगा, ये ये जो डायगोनल होगा वो इस स्फीयर के डायमीटर के बराबर होगा, डायमीटर हमको गिवन है। और इसका डायगोनल क्या होता है, घन क्यूब का जो डायगोनल होता है वो होता है ए अंडर रूट थ्री, यानी क्यूब कोई जैसे कमरा है क्यूब के आकार का तो उससे बड़ी से बड़ी छड़ रखी जाएगी वो उसकी ए अंडर रूट थ्री होगी, और बड़ी से बड़ी छत की जो लंबाई होगी वो डायगोनली होगी, विकर्ण के आकार की, इस कोने से उस कोने तक, नीचे वाले कोने से छत के ऊपर वाले कोने तक जाना चाहिए अपोजिट साइड में। तो ये ए अंडर रूट थ्री है। अब ये भी ए अंडर रूट थ्री और इसकी जो डायगोनल है वो भी ए अंडर रूट थ्री, यानी डायमीटर भी ए अंडर रूट थ्री है और जो घन है उसका डायगोनल भी ए अंडर रूट थ्री यानी विकर्ण। तो ये ए अंडर रूट थ्री किसके इक्वल गिवन है, वो हमको गिवन है पचास अंडर रूट थ्री के इक्वल है। अंडर रूट थ्री से अंडर रूट थ्री कैंसिल हो जाएंगे, ए इक्वल टू फिफ्टी, यानी जो घन है वो उसकी साइड पचास है। जो इसमें घन रखेंगे इसकी साइडें सभी पचास पचास की। तो संपूर्ण पृष्ठ पूछा गया, तो घन का जो संपूर्ण पृष्ठ होता है छः स्क्वायर के बराबर होता है, छः स्क्वायर के बराबर होता है, छः स्क्वायर होते हैं, छः फलक होते हैं उसमें। तो उसका जो संपूर्ण पृष्ठ होगा वो सिक्स ए स्क्वायर होगा। सिक्स ए है पचास इंटू पचास, तो ये हो जाएगा जाकर के पचम पच्चीस छिक्का एक सौ पचास, यानी पंद्रह हजार सेंटीमीटर स्क्वायर इसका संपूर्ण पृष्ठ निकलेगा जाकर के। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को भी एक्सप्लेन किया जा सकता है। आगे फिर हमको ये गिवन है, देखिए इसको कैसे सॉल्व करते हैं, देखिएगा। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी टू जो है वो इस कैटेगरी में, यानी क्यूब रूट फाइंड करना हमको थर्टीन सेवेंटी टू और इनटू क्यूब रूट फाइंड करना हमको फोर्टीन फाइव एट। तो देखिएगा इनके फैक्टर करेंगे हम, तो फैक्टर करके तो हम क्यूब रूट बता सकते हैं। देखिएगा कैसे फैक्टर करना है, थर्टीन सेवन टू, टू से डिविजिबल है टू सिक्स या टू एट या और टू सिक्स या, फिर काट दीजिए टू से एक बार, थ्री फोर थ्री। अब हमको ये मालूम है थ्री फोर थ्री ये सेवन का क्यूब होता है, सेवन का क्यूब हो गया थ्री फोर थ्री, तो ये टू का पेयर नहीं बनना। चलो ठीक, कोई बात नहीं, नहीं बनना। आगे अगला नंबर देखते हैं। अगला नंबर है हमारे पास वन फोर फाइव एट, क्योंकि ये मल्टीप्लाई हो रहा है तो ये आपस में मिक्स हो जाएंगे। इसको भी टू से डिवाइड करते हैं, सेवन टू नाइन। अब ये seven two nine in seven hundred twenty nine ये होता है नाइन का क्यूब, सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन। देखो ये सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन एक ऐसा नंबर है, ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर भी है और परफेक्ट क्यूब भी है। अगर स्क्वायर करेंगे तो ये ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर है और नाइन का क्यूब है। इसी प्रकार से सिक्सटी फोर फोर का क्यूब होता है और एट का स्क्वायर होता है। ऐसे नंबर बहुत कम होंगे जो परफेक्ट स्क्वायर भी हों और परफेक्ट क्यूब भी हों। अब देखिएगा यहाँ तक हमें कंप्लीटली इसका क्यूब रूट मिल रहा। अब ये टू का पेयर यहाँ भी नहीं बना, एक दो तीन ये आपस में मिलके एक पेयर बना लेंगे तो इसका क्यूब रूट हो जाएगा। यहाँ से टू ले लो, यहाँ से नाइन और यहाँ से सेवन, बस इसका इतना आंसर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा नाइन सेवन या सिक्सटी थ्री, सिक्सटी थ्री का ट्वाइस कर दीजिएगा यानी वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। इसे जब सॉल्व करेंगे तो वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स इस प्रकार से आ जाएगा। ये हो गया वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स। अगला क्वेश्चन है, मैं नाइन और थ्री के स्थानीय मानों का अंतर बताइएगा। अब देखिएगा इसमें नाइन का स्थानीय मान है नाइन थाउजेंड, थ्री का स्थानीय मान है थर्टी। नाइन थाउजेंड से थर्टी कम कर देंगे तो eight hundred, eight thousand nine hundred seventy बचेंगे। ये आसान है। अगला क्वेश्चन देखते हैं इसमें ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है कि एक खंभे की लंबाई का एक बटे पाँच भाग कीचड़ में है और आधा भाग पानी में है और दस फीट भाग मतलब बाहर है हवा में, तो उस खंभे की पूरी लंबाई पूछिए। देखिएगा कितना आसान तरीके से हम आपको समझाते हैं, समझ में आएगा। देखिएगा इस प्रकार से ये एक खंभा है हमारे पास, इसके हम तीन पार्ट किए दे रही है। ये वन अपॉन फाइव पार्ट कीचड़ में, वन अपॉन फाइव को हम ट्वेंटी परसेंट भी तो लिख सकते हैं, और ये आधा भाग, आधे से मतलब है one upon two, one upon two से मतलब है पचास परसेंट ये पानी में, तो कितनी परसेंटेज होगी, पचास और बीस, सत्तर होगी, हंड्रेड होती परसेंटेज। अब बचा ये, ये कह रहे वो दस फीट है, लेकिन दस फीट तो है, लेकिन ये अगर परसेंटेज का हिसाब लगाया तो ये पचास बीस सत्तर, तो ये कितना होना चाहिए, ये तीस परसेंट होना चाहिए। आप इस प्रकार से देखिएगा। तो हमें पूरे खंभे की लंबाई निकाली, तो हम यहाँ से चलेंगे, इनसे हमें कोई मतलब नहीं है। तो हम देखते हैं थर्टी परसेंट किसके इक्वल है, थर्टी परसेंट है टेन फीट के इक्वल, तो एक परसेंट किसके इक्वल होगा, टेन अपॉन थर्टी, कम के होगा तो कम के लिए डिवाइड करते हैं यानी वन अपॉन थ्री।
तो हंड्रेड परसेंट किसके इक्वल होगा, यानी पूरे खंभे की लंबाई क्या होगी। तो हम इधर भी हंड्रेड का मल्टीप्लाई करते हैं, one upon three into hundred. Hundred को जब थ्री से डिवाइड करेंगे तो इसका जवाब आ जाएगा thirty three point three three या तैंतीस फीट, इसको मान सकते हैं चार इंच, तैंतीस फीट चार इंच, तैंतीस फीट चार इंच, ये पूरे खंभे की लंबाई होगी। इसमें देखिएगा क्या ऑप्शन गिवन है हमको, ऑप्शन गिवन भी है तैंतीस फुट चार इंच या तैंतीस दशमलव तीन तीन नहीं है, तैंतीस फीट चार इंच है, तो वो किया जा सकता है, यानी तैंतीस दशमलव तीन तीन को तैंतीस फुट चार इंच लिखा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है कि पचास विद्यार्थियों की कक्षा, यानी एक क्लास में फिफ्टी स्टूडेंट हैं, उसमें चालीस परसेंट लड़कियां हैं तो साठ परसेंट लड़के बचे, सीधी सी बात है। तो कक्षा में कितने लड़के हैं? चालीस परसेंट का मतलब है साठ परसेंट लड़के हैं तो साठ परसेंट निकाल लीजिए एक सौ पचास का, एक सौ पचास का साठ परसेंट कितना हो जाएगा देखिएगा, वो पचास का साठ परसेंट सीधा सीधा निकाल लो, थर्टी स्टूडेंट हो गया, थर्टी, यानी उस क्लास में थर्टी स्टूडेंट है। आगे है सम चतुर्भुज की एक भुजा छः सेंटीमीटर है, तो सम चतुर्भुज का परिमाप, सम चतुर्भुज से मतलब है उसकी सभी भुजाएं आपस में इक्वल हैं, तो परिमाप उन सभी भुजाओं का एडिशन ही तो होगा, छः चौक चौबीस, चौबीस एडिशन हो जाएगा। एक वृत्त की त्रिज्या में दस परसेंट की वृद्धि करी जाती है। अब इस सवाल को आप समझिएगा कैसे करना है। अगर इस प्रकार से इंक्रीजमेंट या डिक्रीजमेंट किया जाता है, क्वेश्चन होता है हमारे पास M plus N plus M N upon hundred. और सर्किल में क्या होता है, जो एम है वही एन है, दोनों बराबर ही है, यानी एम और एन दोनों टेन टेन ही है, ये भी टेन है ये भी टेन, एक ही साइड होती है। किसी रेक्टेंगल के लिए होता है, जैसे उसकी लेंथ को इतना बढ़ा दिया गया, विड्थ को इतना कम कर दिया जाएगा तो उसके क्षेत्रफल पर क्या फर्क पड़ेगा, ऐसी स्थिति में हम ये फार्मूला यूज कर लिया करते हैं। तो ये भी देखिएगा टेन है और ये भी टेन इंक्रीज किया गया तो प्लस साइन लेंगे, डिक्रीज किया जाता तो माइनस साइन लेते, और यहाँ हो जाएगा ten into ten upon hundred, यहाँ से जब आ जाएगा वन, ये हो जाएगा twenty plus one is equal to twenty one percent, यानी इक्कीस परसेंट की वृद्धि, मतलब इक्कीस, तो उसके क्षेत्रफल में कितनी वृद्धि होगी, इक्कीस की वृद्धि हो जाएगी, यानी इक्कीस परसेंट कहिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन इसमें ट्वेंटी नाइन है कि चार घंटियां आठ दस बारह पंद्रह मिनट के अंतराल पर बजती हैं, किसी समय भी एक साथ बजने के बाद दोबारा कब एक साथ बजेंगी, ऐसी स्थिति में हम इन सबका निकाल लेते हैं एलसीएम। ठीक, तो इन सबका एलसीएम निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इनका सबका मल्टीप्लाई करते हैं। या ऐसा नंबर देखिएगा, एक सौ पचास में बारह का भाग नहीं जाता, सौ में बारह का भाग नहीं जाता, सौ हो नहीं सकता है, नब्बे में बारह का भाग नहीं जाता तो नब्बे भी इनका एलसीएम नहीं हो सकता, तो ऑप्शन देके हम बता सकते हैं एक सौ बीस इसका एलसीएम होगा, यानी एक सौ बीस मिनट बाद घंटियाँ पौने एक साथ बजेंगी। इस एक्सरसाइज का लास्ट, साधारण ब्याज की दर से कोई धन आठ वर्ष में तीन गुना हो जाता है, तो इसमें देखिएगा इस प्रकार से हम इसको कर सकते हैं।
तो इसमें रेट पूछा गया, रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो देखिएगा, मान लीजिएगा कोई हमने पी किया था, पी मान लिया एक्स, अब ये ए यानी अमाउंट कितना हो गया आठ वर्ष बाद थ्री एक्स, तो यहाँ से एस आई कितना निकलेगा, जाके इनका माइनस करेंगे तो ये two x, two x S I आ गया। तो एस आई का रिलेशन क्या होता है, साधारण ब्याज की बात, एस आई का रिलेशन होता है P R T upon hundred. S I है टू एक्स, पी है एक्स, आर पता नहीं, टी है एट वर्ष अपॉन हंड्रेड। ये एक्स एक्स कैंसिल हो गया, ये 200 को 8 से जब डिवाइड करेंगे तो डायरेक्टली 8 निकल आएगा। 200 को 8 से डिवाइड करेंगे तो ये आ गया 25%, यानी 25% के रेट से हमने वो पैसा लिया था, तो वो 8 वर्ष में अपना का 3 गुना हो गया। इस प्रकार से हमने ये सेट आपको कम्प्लीटली फर्स्ट इस किताब का करा दिया है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। आप हमारे चैनल को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आपको क्या समझ में आया हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं। अगले सेट का इंतजार करिए, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।